नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से मेरे ऑफिशियल यूट्यूब पेज पर स्वागत है। तस्वीरों के माध्यम से आप तमाम दर्शक समझ चुके होंगे कि आज मैं आपके पास क्या जानकारी पहुंचाने की कोशिश करूंगा। तस्वीरों में लगातार आप देख सकते हैं कि ये मक्की है, जो अभी कहीं ना कहीं किसानों ने मक्की की फसल काट दी है और ये अब मक्की जो है वो घरों की छतों पर कहीं ना कहीं आपको, जब आप किसानों के घरों में पहुंचोगे तो कहीं ना कहीं आपको छतों पर अब ऐसी मक्की देखने को मिलेगी। जानकारी के लिए आपको बता दें, जो हमारे पास जानकारी है तो 15 से 20 दिन ऐसे ही इस मक्की को छत पर रखा जाता है ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक जाए और फिर कहीं जब अगर ट्रैक्टर आएगा तो इस मक्की को वो आसानी से निकाल पाएगा। क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि जब भी ट्रैक्टर गांव में पहुंचते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ मक्की जो है वो कच्ची रहती है, जिसके चलते कहीं ना कहीं नुकसान हो जाता है ट्रैक्टर का भी और किसानों का भी नुकसान हो जाता है, क्योंकि मक्की उस तरह से पकी नहीं होती है, अच्छे दाने उसके बने नहीं होते हैं, जिसके चलते किसान कहीं ना कहीं जब मक्की की फसल काटते हैं तो मक्की को छिलने के बाद उनको छतों पर रखा जाता है ताकि कहीं ना कहीं वो बिल्कुल एकदम से पक जाएं। फिर जब ट्रैक्टर आता है तो उसे आसानी से निकाल दिया जाता है। थोड़ा सा आपको पीछे ले चलेंगे कुछ सालों, अगर बात करेंगे 2003, 4, 5 या 6 की, उस समय किसान इस मक्की को अपने घरों में ही निकाल देते थे। बड़े बड़े डंडों के सहारे इनको निकाला जाता था। लेकिन अब टेक्नोलॉजी आगे बढ़ चुकी है, क्योंकि भारत में अब नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं। पहले अक्सर देखा जाता था सिर्फ गेहूं को निकालने के लिए ट्रैक्टर मशीन लेके लोगों के घरों में पहुंचते थे, लेकिन अब अगर आपको बताएं तो कहीं ना कहीं मक्की को निकालने के लिए भी जो ट्रैक्टर हैं वो अब किसानों के घरों तक पहुंच रहे हैं। और ऐसी मक्की जो किसान बहुत दिन लग जाते थे, अगर देखा जाए तो 4 से 5 दिन लग जाते थे किसानों को मक्की निकालने के लिए, क्योंकि मक्की को उतार के फिर घर के अंदर लिया जाता था, फिर कहीं ना कहीं उसे डंडों की मदद से मक्की के जो दाने हैं वो अलग किए जाते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है, टेक्नोलॉजी बढ़ चुकी है। अब कहीं ना कहीं ट्रैक्टर लोगों के घरों तक पहुंचते हैं और इस मक्की को चंद मिनटों में कहें या फिर 30-40 मिनट के अंदर अंदर अब ट्रैक्टर जो है वो 6 से 7 क्विंटल जो मक्की के दाने हैं वो निकाल कर किसानों के घरों में पहुंचा देते हैं। एक जानकारी आपको ये भी देंगे, हालांकि ये जो आप मक्की देख रहे हैं इस मक्की का रंग पीले रंग की मक्की है, लेकिन यहाँ पे आपको सफ़ेद रंग की मक्की नहीं दिखाई देगी। हालांकि कुछ कुछ किसानों के घरों में आपको सफ़ेद मक्की देखने को मिलेगी, लेकिन ये सिर्फ पीले रंग की मक्की है और इसका आटा भी पीला ही निकलेगा। तो कहीं कहीं किसानों के घरों में सफ़ेद मक्की भी देखने को मिलती है, लेकिन अब वो बीज कहीं ना कहीं ख़त्म होते जा रहा है और ज़्यादातर लोगों के घरों में ऐसी ही मक्की आपको देखने को मिलेगी।
आज हमारी कोशिश थी कि क्यों ना अपने तमाम दर्शकों तक, जो भी हमारे किसान भाई हैं जो इतनी मेहनत करते हैं, तो उनकी मेहनत क्यों ना अपने सभी तमाम दर्शकों तक पहुंचाई जाए कि किस तरह से वो मक्की को निकाल कर फिर छतों पर रखते हैं, फिर इसको नीचे लिया जाता है और कहीं ना कहीं फिर जो उसके दाने निकलते हैं तब जाकर वो अपने घरों में पहुंचाते हैं, फिर उसको जाके कहीं अच्छे मशीन घर लिया जाता है तो फिर जाके उनको आटा मिलता है और हम जैसे और आप जैसे लोग फिर मक्की का आटा खा पाते हैं, जिसे आप मक्की की रोटी या फिर टोडे के नाम से जानते हैं। उम्मीद करते हैं हमारी तरफ से दिखाई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नमस्कार।